दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने channel power of my intraday में। दोस्तों देखते हैं कि कल NIFTY और BANKNIFTY कहाँ पे मोमेंटम कर सकते हैं, क्या हो सकता है कल, उसके बारे में बात करते हैं। लेकिन उसके पहले जिन लोगों ने भी कल का वीडियो देखा है, आप देखिए जो मैंने ये LEVELS आपको दिए थे, क्या ये बिल्कुल अच्छी तरह वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अगर आप गौर करेंगे तो आप पाएंगे कि जो LEVELS मैंने आपको दिए थे वो सारे के सारे लेवल वर्क कर रहे हैं। आज क्या हुआ, आज मार्केट में NIFTY ओपन हुई और ये देखिए, जिसने कल का वीडियो ना देखा हो वो पहले जाकर वो वीडियो देख ले। 15,778 रुपये 95 पैसे मैंने आपको बताया था। आज मार्केट ने ठीक उसी जगह सपोर्ट लिया, यहां से यहां तक मार्केट कंसोलिडेट किया और इसके बाद ऊपर गया। और ये देखिए आप, इस लेवल को जो 15,834 रुपये 20 पैसे मैंने आपको दिया था, यहां पर इसने रिस्पेक्ट करके मार्केट यहां आकर खड़ा हो गया। तो जो चीज मैं आपको कहना चाह रहा हूं उस चीज को समझिए कि जो LEVELS मैं आपको देता हूं वो LEVELS कैसे वर्क करते हैं, कैसे उन पे आप ट्रेड कर सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे कल क्या हो सकता है, ये देखिए मार्केट ने इस लेवल को रिस्पेक्ट किया, इधर फिर इस लेवल को रिस्पेक्ट किया, इधर भी इस लेवल को रिस्पेक्ट किया, इधर भी इस लेवल को रिस्पेक्ट किया। इन सब में और आज में डिफरेंस क्या है, ये चीज आपको समझना पड़ेगी। डिफरेंस ये है कि जब मार्केट ने इस लेवल को रिस्पेक्ट किया था तो उसके एक दिन पहले मार्केट ने क्लोजिंग यहाँ दी थी। यहाँ से यहाँ तक ये लगभग लगभग 100 पॉइंट का रेंज है। इस रेंज का ट्रेवल करने के बाद मार्केट ने यहाँ पर रिस्पेक्ट किया। यहाँ पर जब मार्केट दोबारा पहुंचा तो देखिए यहाँ पर मार्केट ने क्लोजिंग दी थी। इतना ट्रेवल करने के बाद मार्केट ने यहाँ पर रेजिस्टेंस दिया था। सेम कंडीशन यहाँ की है, सेम कंडीशन आप देखोगे यहाँ की है, लेकिन यहाँ पर आज मार्केट ने क्लोजिंग दे दी, यानी अपने हाई के नज़दीक क्लोजिंग दे दी। मार्केट को जब अपना हाई ब्रेक करना होता है तो मार्केट बिल्कुल हाई के आसपास जाके बंद होता है, तो नेक्स्ट डे या तो गैप अप ओपनिंग होती है नेक्स्ट डे या तो गैप अप ओपनिंग होती है या फिर फ्लैट ओपन होके मार्केट इसको ब्रेक करता है। तो कल दो ही कंडीशन बन रही है कि मार्केट फ्लैट ओपन हो। फ्लैट ओपन होने का मतलब हो गया 15 से 20 पॉइंट ऊपर या नीचे, बल्कि हो सकता है 10 पॉइंट के अंदर ही कल मार्केट ओपन हो। अगर कल मार्केट 10 से 15-20 पॉइंट के अंदर ओपन होता है और उसी रेंज में 1-2 घंटे बिताता है और फिर मार्केट इसको ब्रेक करता है, तो कल मार्केट में नया हाई बनने की पूरी पूरी संभावना है, नया हाई बनने की पूरी पूरी संभावना है। तो आपको करना क्या है, अगर कल मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो आपको इसको ब्रेक होने देना है। जब ये अपना पिछला हाई तोड़ेगा, यहां पर आप अपनी बाई पोजीशन बना सकते हैं। स्टॉप लॉस ट्रेल करना होगा आपको, क्योंकि इसके ऊपर के लेवल आपके पास मौजूद नहीं। अगर मार्केट कल हल्का गैप डाउन भी ओपन होता है या फिर मार्केट अपने इस लेवल के पास भी ओपन होता है तो भी कल आप बाइंग कर सकते हो। कल मार्केट इस हाई को ब्रेक करेगा, ऐसा आप अभी तक के सिनारियो को देखकर लगता है। तो कल बाई बनेगा। सेल कब बनेगा, ये चीज का ध्यान रखिए। सेल कब बनेगा? सेल तब बनेगा जब मार्केट एक बड़ा गैप अप खुल जाए, मतलब लगभग लगभग 70-80 पॉइंट का गैप अप खुलता है और एक कैंडल बनाता है। पहली कैंडल जो बनाएगा 15 मिनट की, उस कैंडल का लो ब्रेक करता है प्राइस एक्शन बनाते हुए, तो आप इसमें सेल कर सकते हो। नहीं तो कल केवल और केवल बाइंग की पोजीशन बन रही है NIFTY में। बात करते हैं BANKNIFTY की। देखिए BANKNIFTY में क्या हुआ, BANKNIFTY भी अपने हाई के पास जाकर बंद हुआ है। देख रहे हैं ना, ये अगर हम BANKNIFTY में थोड़ा सा बड़ा चार्ट लगा लें क्योंकि इसके आगे का आ नहीं रहा है। देखिए इस चार्ट को लगाने पे आप ये देख रहे हो कि मार्केट कहाँ पे बंद हुआ है, बिल्कुल रेजिस्टेंस के पास आकर बंद हुआ। और मार्केट जहां पर कंसोलिडेट करना चाहिए था ठीक उसी जगह उसने कंसोलिडेट किया है। अब मार्केट में 36,500, ध्यान दीजिए मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं आपसे 36,500 के लेवल्स आपको जल्दी देखने को मिलेंगे।
आप इस लेवल का टारगेट लेते हुए कल अगर ये अपना हाई तोड़ता है आप बाई की पोजीशन बनाओगे। बहुत से लोग कह रहे हैं 36,000, हमसे स्टूडेंट कॉल करके पूछ रहे हैं कि कल सर 36,000 जाएगा। मेरे को तो 36,500 का टारगेट दिख रहा है। तो आप अगर कल ब्रेक करता है हाई तो आप इसमें 36,500 के लिए ट्रेड ले सकते हो। अगर आप देखोगे जब जब मार्केट ने लो बनाया है उसके बाद हायर हाई बनाने लगा मार्केट। ये देखिए किसी भी लो को देखिए आप, ये क्या कर रहा है, हायर हाई बना रहा है। इसका मतलब है कि मार्केट में कल एक बाइंग की सिचुएशन बन सकती है। और एक काम कर सकते हैं आप, और ध्यान से देखें अगर तो एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दीजिए, ये वाली, ये ठीक है। मार्केट का नया हाई कहाँ पर है, ये है मार्केट का नया हाई, सपोर्ट रेजिस्टेंस। मतलब कल के लिए आप इस सिचुएशन को ध्यान रखिएगा और साथ ही साथ ये वाला हाई जो आज इसने बनाया है, ये वाला हाई, मैं इसको 15 मिनट के चार्ट पे कन्वर्ट कर देता हूँ तो आपको ज़्यादा अच्छा दिखाई देगा। अब आप समझिए कल के लिए आपको BANKNIFTY में क्या करना है, सिंपल सा। सबसे खास बात यहाँ पर देखिए, यहाँ से गया मार्केट यहाँ तक, पहली बार में इसने रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं किया, नीचे आया और फिर हाई के पास जाकर क्लोजिंग दी। इसका मतलब यह है कि कल BANKNIFTY में एक गैप अप ओपनिंग हो सकती है जो मार्केट को 36,488 तक ले जा सकती है। ये आप टारगेट के हिसाब से कल आप बाई करेंगे। अगर इसके ऊपर निकलता है तो इस जगह आपकी बाइंग बनती है, या फिर मार्केट नीचे खुलता है, फ्लैट खुलता है, इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करके ऊपर जाता है तो यहाँ पर भी आपकी बाई ही बनती है और मार्केट यहाँ पर एक बार पॉज लेगा और फिर वॉल्यूम के साथ इसको ब्रेक करके इस लेवल तक जा सकता है। सेल आपको तभी करना है जब मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दे और एक बियरिश कैंडल बना दे, उस कैंडल के नीचे ही आप इसको सेल करेंगे और ये ट्रेंड लाइन आपका एसएल रहेगा, बाई करते हुए भी और सेल करते हुए। CRUDE ऑयल की बात करते हैं। CRUDE ऑयल में कल मैंने आपको बताया था कि मार्केट में केवल डाउनसाइड का सिनारियो अभी है। तो डाउनसाइड का अगर सिनारियो है तो उसमें मार्केट में ये देखिए मार्केट ओपन हुआ ऊपर से, यहाँ नीचे आया, फिर ये देखिए प्राइस एक्शन बनाता हुआ नीचे आया। मार्केट में अगला टारगेट आपका ये है। जो लोगों ने टेलीग्राम मेरा ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम में मैंने आपको सुबह ही दे दिया था कि मार्केट में क्या टारगेट आ सकते हैं। जो लोग टेलीग्राम से जुड़े हुए हैं उन्हें इसकी इम्पोर्टेंस पता है। मैं मार्केट ओपन होने के बहुत पहले आपको टारगेट और ये लेवल्स दे देता हूँ। देखिए कल आज सुबह मैंने 6:45 बजे ही आपको ये लेवल दे दिए थे और ये सारे के सारे लेवल अचीव होते हैं। NIFTY और BANKNIFTY में मार्केट ओपन होने के पहले ही आपको दे देता हूँ। ये NIFTY का है और नीचे आपको मिलेगा BANKNIFTY के लेवल्स। आज मैं थोड़ा बिजी था तो मैंने आपको लिख दिया था कि I am not available, तो आप लोग टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो के DISCRIPTION में दिया है। अगर किसी को नहीं मिलता है, नहीं जुड़ पा रहा है, तो मैंने व्हाट्सएप का नंबर दे रखा है, उस व्हाट्सएप पे आप कॉल करके या वहाँ पर टेलीग्राम लिखकर मुझे भेज देंगे तो मैं आपको टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा। तो क्रूड ऑयल में आप क्या कर सकते हो, अगर ये अब जैसे ये मार्केट इस समय 5410 के आसपास है, ये इसका एक रेजिस्टेंस है, ये इसका एक रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ पर सेल करने की बजाय इसको ऊपर आने दो, इसके आसपास लगभग लगभग इस रेंज के आसपास आप इसे दोबारा सेल कर सकते हो। स्टॉप लॉस आपका ये रहने वाला है और टारगेट आपका ये हो सकता है, ये टारगेट हो सकता है। तो ये हो गई बात CRUDE ऑयल की। COPPER में भी कल हमने आपको बताया था, ये देखिए ये COPPER का है। COPPER में इस समय ज़्यादा मूवमेंट नहीं है, मूवमेंट मतलब लोगों का वॉल्यूम नहीं है यहाँ पे, लोग इसमें अभी ज़्यादा ट्रेड नहीं कर रहे हैं, इसलिए इसके चार्ट आपको कुछ इस टाइप के दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है, इस जगह मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है। इसमें ट्रेड बाई की अभी तो नहीं मुझे दिख रही है। भले मार्केट ने 10 रुपये का मूवमेंट दिया हो, मार्केट ने 10 रुपये का मूवमेंट दिया है, लेकिन इसमें अभी कोई बाइंग हमें दिख नहीं रही है। बाइंग कब आएगी? जब ये इसको ब्रेक कर दे ऊपर की तरफ, तब आप बाई करोगे, नहीं तो यहाँ पर भी आप इसे सेल करके ये ट्रेंड लाइन का स्टॉप लॉस रख के आप बैठ सकते हो। नेचुरल गैस की बात कर लेते हैं। नेचुरल गैस में कल हमने क्या बोला था, जितना इसको उड़ना था उड़ चुका। अब क्या है, अब ये इसने एक रेजिस्टेंस बना दिया।
ठीक है, इसके ऊपर ही इसमें बाइंग आएगी। और मार्केट ने एक रेंज बनाई थी, ये वाली, कल भी मैंने आपको बताया था कि मार्केट ने ये रेंज बनाई थी, इस रेंज को भी आज इसने अभी अभी ब्रेक किया है। ठीक है, तो अब ये इसमें क्या हो सकता है, इसमें ये हो सकता है कि मार्केट इस रेंज तक दोबारा पुल बैक ले सकता है यहाँ तक, और इसके बाद इसमें एक और सेलिंग होगी जो मार्केट को नीचे 260 लेवल तक लेकर आएगी। तो इस लेवल के आसपास आप इसमें सेल कर सकते हैं और ये आपका एसएल रहेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मुझे लगता है कि आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। रूल्स के साथ आप ट्रेड करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए। Good night.